हेलो फ्रेंड्स, वंस अगेन स्वागत है आपका आपके अपने चैनल Earning Funda में। सो माय डियर फ्रेंड्स, आपने हमारी लास्ट वीडियो जरूर देखी होगी फ्राइडे की, जिसमें हमने बताया था कि मंडे को मार्केट के अंदर गैप डाउन ओपनिंग हो सकती है और मार्केट बियरिश रह सकता है। सो, अगर आज के हम कारोबार की चर्चा करें, आज आप देखेंगे मार्केट में ऑलमोस्ट फ्लैट ओपनिंग होती हुई दिखी है। मार्केट के अंदर फ्लैट ओपनिंग के बाद में मार्केट के अंदर ये जो वीक बनती हुई दिख रही है आपको, मार्केट जो है कंटिन्यूसली यहाँ से डाउन साइड की तरफ ट्रेड करता हुआ दिख रहा है। इसके बाद मार्केट पूरे दिन जो है एक कंसोलिडेशन वाली रेंज में फंसा रहा, मार्केट साइडवेज टू बियरिश बना रहा। अब अगर हम बात करें कि ट्यूसडे 9 जुलाई को मार्केट में क्या सिचुएशन बन सकती है, 9 जुलाई को मार्केट में किस प्रकार का हमें ट्रेंड देखने के लिए मिल सकता है, तो इसके लिए हम डाटा का रुख करते हैं। हमारी aits sheet को अगर हम देखें तो आज के पूरे कारोबार को देखें तो आज के कारोबार के लिए 24,300 की स्ट्राइक प्राइस बहुत इंपॉर्टेंट थी, क्योंकि इसके रेजिस्टेंस ने मार्केट को बिल्कुल टाइट पकड़ करके रखा था, ये मार्केट को ऊपर नहीं जाने दे रहा था। वहीं जो इसका वॉल्यूम है, वॉल्यूम सपोर्ट साइड का वॉल्यूम ये मार्केट को नीचे जाने से रोक रहा था। हावेवर एक बार मार्केट जरूर 24,250 की स्ट्राइक प्राइस के नीचे गया, लेकिन उसके बाद वापस से मार्केट ने रिकवरी करी और 300 के ऊपरी स्तरों पर मार्केट क्लोजिंग देने में कामयाब रहा। अब मार्केट में ट्यूसडे के लिए क्या सिचुएशन बन रही है, तो अगर यहाँ पर देखें जो आपका रेजिस्टेंस साइड का ओपन इंटरेस्ट है ये ऊपर की तरफ शिफ्ट करता हुआ दिख रहा है। आज पूरे कारोबार के दौरान कई बार ये ओपन इंटरेस्ट 24,3000 की स्ट्राइक प्राइस पर हाईएस्ट बनता हुआ दिखा, लेकिन एट the end ये 24,500 की स्ट्राइक प्राइस पर हाईएस्ट बनता हुआ दिख रहा है। वहीं अगर सपोर्ट की तरफ हम देखें तो सपोर्ट की तरफ जो ओपन इंटरेस्ट हाईएस्ट बनता हुआ दिख रहा है ये 24,200 की स्ट्राइक प्राइस पर बनता हुआ दिख रहा है। इसका मतलब क्या हुआ, जो सपोर्ट है, सपोर्ट साइड के जो स्मार्ट प्लेयर हैं वो मार्केट को नीचे खींचने की कोशिश कर रहे हैं और जो रेजिस्टेंस साइड के स्मार्ट प्लेयर हैं, स्मार्ट पार्टिसिपेंट हैं, वो मार्केट को ऊपर खींचने की कोशिश कर रहे हैं। It means कल का जो दिन रहने वाला है, कल का दिन पूरा ट्रेंडिंग रहने वाला है, कल का दिन जो है तोड़ू फोड़ू रहने वाला है। कल के दिन मार्केट में एक अच्छा ट्रेंड हमें देखने के लिए मिलेगा। ओपनिंग की अगर हम बात करें तो कल की ओपनिंग जो है ऑलमोस्ट अभी जो नजर आ रही है फ्लैट टू पॉजिटिव ओपनिंग यहां पर नजर आती हुई दिख रही है। बहुत ज्यादा गैप अप या गैप डाउन की उम्मीद यहां पर नहीं दिख रही है, almost flat to positive opening होता हुआ दिख रहा है मार्केट। तो सो आई होप आपको ये एनालिसिस पसंद आया होगा। इसी प्रकार की इंफॉर्मेटिव वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल Earning Funda को सब्सक्राइब कर लीजिए, इस वीडियो को लाइक करिए, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करिए। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद friends. Thank you, thank you very much.